कच्चा चेठा के आज के स्पेशल एडिशन की शुरुआत पर्मानू हत्यार के ट्रिपल अलार्म से पर्मानू हत्यारों को लेकर आज तीन देशों से संसनी खेज खबर सामने आई ये देश हैं इरान, रूस और चीन सबसे बड़ी खबर इरान के पर्मानू कारेकरम को लेकर है दरसल अमेरिका के रक्षा मंत्राले ने अपनी एक बहुत ही विश्वस्निय रिपोर्ट 2023 में बेहद चौक आने वाला ये दावा किया है इरान, चीन, रूस और खौपनाद न्योक्लियर अलाम इस अलाम को सुनकर अमेरिका की परिशानी बढ़ गई है इस अलाम को सुनकर ब्रिटेन खौप में है इस अलाम को सुनकर अज्राइल न्यूक्लियर स्ट्राइक का फैसला ले सकता है इसे सुनकर सौधी अरब अपने न्यूक्लियर प्रोजेक्ट को हरी जंडी दिखा सकता है क्योंकि एक ऐसा न्यूक्लियर सारन है जिससे दुनिया के 25 से अधिक देशों में संसनी मची होई है वज़े है परमाणो युद्ध का खत्रा खत्रा नंबर एक रूस के 11 टाइम जून में एक साथ परमाणो हमले का अभ्यास खत्रा नंबर दो चीन का न्यूक्लियर बंब से लैस सुपर वेपन खत्रा नंबर थी दो हफ़ते में परमाणो हथियार बना सकता है इरान पेंटागन की न्यूक्लियर साइट पर एजरेल के स्ट्राइब खत्रा नंबर पाँच इरान के बाद सौधी अरब बनाएगा परमाणू पम रूस ऐसा परमाणू युद्ध भ्यास कर रहा है जैसा अब तक कभी नहीं हुआ रूस ने पहली बार पूरे देश में परमाणू युद्ध भ्यास की खोशना की है तीन अक्टूबर को रूस की इस रज्जिक न्यूक्लियर फोर्स यानि परमाणू त्रीमोर की पूरी शक्ती के साथ युद्ध भ्यास कर अपनी परमाणू ताकत का प्रदर्शन कर रही है रूस और चीन के हाइपरसोनिक हत्यारों ने पेंटागन की परिशानी बढ़ा रखी है वहीं अमेरिका ने दाबा किया है कि इरान अगले दो हफ्तों में परमाणू हत्यार बना सकता है इसी वज़ा से अमेरिकी सैटलाइट सुपर आक्टिव है सैटलाइट के लेंस इरान पर जूम हो गये है इरान के न्यूक्लियर साइटों के हाई रेजलोशन तस्वीरें नी जा रही है रूस के न्यूक्लियर वार एक्सेसाइज को गौर से देखा जा रहा है रूस की धर्ती से लेकर आस्मान और आस्मान से लेकर समंदर तक में तैनाथ परमानू हथियारों की निग्रानी हो रही है सबसे पहले बाद अमेरिका से आई एमर्जेंसी व्वानिंग की अमेरिकी डिफेंस मिनिस्ट्री ने स्ट्रेजी फॉर काउंटरिंग वेपन्स ओफ मास डिस्ट्रक्शन रिपोर्ट 2023 में बहुत ही चोंकाने वाला तावा किया है अमेरिका की रक्षा मंत्राले के मुधाबे एरान अगले दो हफ़ते में परमानू हथियार बना सकता है स्ट्रेजी फॉर काउंटरिंग वेपन्स ओफ मास डिस्ट्रक्शन रिपोर्ट 2023 में दावा किया गया है कि एरान के पास 14 दिनों के अंगर परमानू हथियार तयार कर लेने का कर्चा माल तयार है रिपोर्ट के मुताबिक एरान के पास रिकॉर्ड समय में परमानू हथियार बनाने के लिए जरूरी बुनियादी धाचा है परमानू बं बनाने की तक नीकी जानकारी है एरान अपने परमानू कारेक्रम से जोड़ी जानकारिया नहीं दे रहा है अमेरिका की रिपोर्ट के मुताबिक इरान ने उस लेवल तक का यूरेनियम तयार कर लिया है जितना परमाणू हथियार बनाने के लिए जरूरी होता है ऐसे में इरान बेहद कम समय में परमाणू हथियार बना सकता है रिपोर्ट में इस बात की भी जानकारी दी गई है कि इरान परमानू सैयंत्रों में कई एहम साइटों पर कैमरे लगाने की इजाज़त नहीं दे रहा है इसलिए इस बात का अंदाजा नहीं लग पा रहा है कि वो किस लेवल का यूरेनियम सेंट्री फ्यूज कर रहा है वही मई 2020 में आई सैटलाइट तस्वीरों से ये बात शीशे की तरह साप हो चुकी है कि इरान पहाडों में सैक्रों फीट गहरी सुरंगे खूट कर परमानू हत्यार बना रहा है और अब आपको एक बेहद खास यानि बहुत ज्यादा इंपॉर्टन इंफरमेशन आप तक पहुचाने जा रहे हैं दरसल इरान की नुकलियर साइट की इन दो सैटलाइट तस्वीरों को जो किस वक्त आपके सामने मौजूद है बेहद गोर से देखिएगा क्योंकि इसने पूरी दुनिया की धड़कने बहुत तेजी के साथ बढ़ा दी है नतान्स नुकलियर साइट इसे बहुत ध्यान से आप देखिएगा जो ये एरो आप देख रहे हैं ये नतान्स नुकलियर साइट है जो कि सेटलाइट तस्वीरों के जरीए सामने आई है ये पहली तस्वीर है जो कि इरान की सबसे बड़ी नतान्स नुकलियर साइट है अब इसका जिक्र यहाँ पर क्यों कर रहे हैं हम ये समझें दरसल इरान ने अपने साइट को जो आप इस वक्त यहां देख रहे हैं जाग्रोस के पहाडों के बीच में तैयार किया है जो यह साइट आप देख रहे हैं जाग्रोस के पहाड़ इसके बारे में अगर जानेंगे तो एक लाइन में यही कहा जा सकता है कि ये इरान और इराक की सबसे बड़ी परवत माला है सेटलाइट इमिज से इस बात का भी पता चला कि इरान नतांज नूकलियर साइट के पास पहाड में सुरंगे खोद रहा है आप इन सुरंगों को भी आप देख लीजे क्योंकि ये सुरंगे बताएंगी कि खत्रा किस तरह से पूरी दुनिया पर मंडरा रहा है इन सुरंगों की गहराई जानकर आप हैरान रहे जाएंगे क्योंकि इन सुरंगों की गहराई इतनी ज्यादा है कि कोई भी हमला इन में नहीं हो सकता है अगर हमलावर ने हमला भी किया तो वो बेसर साबित हो जाएगा कैसे आप देखिए यह सुरंगे यहाँ पर आपको नजर आ रही होंगी दरसल 260 फीट से लेकर 328 फीट गहरी यह सुरंगे हैं कितना भी बड़ा हमला होगा दरसल दावा यह किया जा रहा है कि जो इनकी जादा है कि किसी भी तरह का हमला इन पर नहीं हो सकता है सब बेसर साबित हो जाएगा और यहीं इरान ने अपनी नई नूकलियर साइट को यहाँ पर बना दिया है जो इस वक्त आप यहाँ पर देख रहे हैं यह गेट आप देखिए यह सुरंग आप देखिए यह इतनी ग जाबित हो जाएगा गेट यह सुरंग आपको यहाँ पर नजर आ रही होगी नई भूमिकत नूकलियर साइट किस तरह से यहाँ पर बनाई जा रही है वह आपके सामने है और इसे आप दूसरी सैटलाइट तस्वीरे के जरिए भी समझ सकते हैं दूसरी सैटलाइट तस्व पहराई में यहां पर है दावा ये किया जा रहा है कि एरान के पर्माणू इस थल पर अमेरिका के हत्यार भी पूरी तरह से बे असर साबित हो जाएंगे जो आपको यहां नजर आ रहा है यह है नतांज लियूक्या साइड जो की जाग्रोस के पहाडों पर यहां पर बनाए ग इरान बीदे दो दशक से जादा समय से पर्माणू शक्ती बनने की कोशिश कर रहा है अलाकि पश्चिमी देश नहीं चाहते कि एरान पर्माणू शक्ती से लैस हो दावा किया जा रहा है कि इरान पर्माणू पंब बनाने के काफी करीब पहुँच गया है इरान में पर्माणू कारिक्रम को लेकर यून की संस्था IAEA यानि International Atomic Energy Agency के एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इरान ने यूरेनियम की एक बड़े खेब को इकठा कर लिया है वैसे तो इरान ने 6 बॉट पर नियूक्लियर रेक्टर लगा रखे है लेकिन इन में से 2 एहम साइट है पहला है नतांज और दूसरा फोडो में बना भूमिगत नियूक्लियर साइट जहां इरान सबसे अधिक उच्छ बुडवत्ता का यूरेनियम समर्धन करता है इरान के परमाणू प्रोजेक्ट की प्रोक्रेस रिपोर्ट के तौर पर सैटेलाइट तस्वीरें भी जारी हो चुकी है ये नतांज नियूक्लियर साइट की 2002 की तस्वीर है 2002 से 2020 तक इस साइट का इरान ने बहुत विस्तार किया है वहीं फोडो वाले नियूक्लियर साइट की पहली सैटेलाइट तस्वीरें 2009 में सामने आई थी यहां भी 2002 से 2020 तक इरान ने काफी विकास किया है दावा किया जाता है कि इरान सबसे अधिक यहीं यूरेनियम संवर्धित कर रहा है दावे के मुताबिक इरान ने यूरेनियम का जो ज़कीरा जमा किया है उसे इतना संवर्धित कर लिया है जिसके आधार पर कहा जा रहा है कि इरान परमाणू बम बनाने के करीब पहुँच गया है परमाणू बम बनाने के लिए 90 प्रतिशक समवर्धित योरेनियम की जरूरत होती है और IAEA के मुताबिक इरान 83.7 फीजदी समवर्धित योरेनियम हासिल कर चुका है यानि वो एटम बम बनाने के बेहद करीब पहुँच चुका है IAEA के रेपोर्ट के मुताबिक 2015 में हुए परमाणू समझोते के बाद इरान की योरेनियम का भंडार कई गुना बढ़ चुका है खत्रा इस बात का भी बढ़ गया है कि इरान के परमाणू हथियार बनाने के बाद खाड़ी में न्योकलियर रेस शुरू हो जाएगी यही वज़ा है कि इरान के परमाणू प्रोग्राम के चलते इसरेल और इरान में ठंग गई है सौधी अरब के प्रिंस की आखे तन गई है इसरेल के प्रधान मंत्री बैनियमिन नेतनियाहु ने प्रण किया है कि इसरेल इरान को परमाणू बं से दूर रखने के लिए पूरी ताकत लगा देगा वही साओधी अरब के प्रिंश मुहम्मद बिन्च सल्मान ने धम की भरा अलान किया है प्रिंच सल्मान ने अलान किया है कि अगर इरान परमाणू हत्यार हासल कर लेता है तो साओधी अरब भी पीछे नहीं रहेगा दावा किया जाता है कि खाडी देशों में गुप चुप तरीके से परमाणू हत्यारों को बनाने का काम चल रहा है यही वज़े है कि खाडी में शुरू होई परमाणू रेस के सबसे बड़े खिलाडी इरान को लेकर ब्रिटन की जनता डरी होई है ब्रिटेन की मश्यूर सर्वेजंसी डेल्टा पोल ने आखर क्या कुछ कहा वो समझना अब बहुत जरूरी है दरसल डेल्टा पोल ने दे नाशनल के लिए एक खास सर्वेक्षन किया क्या उसमें सामने आया है ये पूरी डीटेल इस वक्त आपके सामने दरसल इरान के नूकलियर प्रोग्राम से डर लगता है ये सवाल क्यूँ खड़ा हो रहा है बृटेन में आधे से ज्यादा लोगों का मानना है कि एरान का जो ये परमानू पूरा कारे करम है पूरी दुनिया के लिए खत्रा है कि इरान का जो ये परमानुकारेकरम है ब्रिटेन समेट पूरी दुनिया के लिए एक बड़ा खत्रा यहाँ पर साबित हो सकता है ये मानना है और 11 फीसद लोगों का क्या मानना है ये भी दिखाते है उनका कहना है कि ब्रिटेन को नहीं कुछ देशों को खत्रा है कि ब्रिटेन को इस परमाणू खारेकरम से किसी तरह का कोई खत्रा नहीं है लेकिन साथ ही साथ कहा कि कुछ ऐसे देश हैं जिन्हें ये खत्रा यहां पर जरूर दिखाई देता है उनके लिए ये खतरनाक थाबित हो सकता है साथ ही साथ ये भी कहा आठ प्रतिशत लोगों ने जो उनका मानना यहां पर रहा है कि इसका खत्रा उन्हें बिल्कुल भी यहां नहीं है तो देखे किस तरह से प्रतिशत के हिसाब से फीसद के हिसाब से लोगों ने अपनी राय यहां पर रखी लेकिन परमाणों हत्यारों से जुड़ा एक खत्रा जिसने अमेरिका समेथ पूरे नैटो कैम्प को डरा रखा है